नमस्कार दोस्तों, Lakshadweep और Andaman and Nicobar Islands ये सही मायनों में India के अनमोल रतन है। जिस लेवल की biodiversity, wildlife और nature इन जगहों में देखने को मिलता है, वैसा कहीं और India में नहीं मिलता। आमतौर पे India के बाकी शहरों में जो आपको कूड़ा कचरा, गार्बेज सड़कों पर दिखती है, यहां पर ऐसा नहीं है। ये सही मायनों में कुछ ऐसी जगहें बची हैं India में जहां पर nature अपनी प्योरेस्ट स्टेट में मौजूद है। लेकिन आज के दिन दोस्तों सोशल मीडिया पर save lakshadweep के नारे लग रहे हैं। क्या हो रहा है, किस चीज से खतरा पहुंच रहा है इन आइलैंड्स को, आइए जानने की कोशिश करते हैं आज के इस वीडियो में। Lakshadweep दोस्तों 35 छोटे-छोटे सुंदर आइलैंड से बनता है। ये आइलैंड सही में बहुत छोटे हैं। इनका टोटल सरफेस एरिया सिर्फ 32 स्क्वायर किलोमीटर्स का है, यानी एक छोटे शहर से भी कम एरिया है इनका 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग। टोटल पॉपुलेशन इनकी सिर्फ 60-70 हजार लोग हैं, तो ये India की smallest union territory है। अगर पॉलिटिकली देखा जाए तो इनके पास कोई लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है, कोई चीफ मिनिस्टर नहीं है। इनका पूरा पॉलिटिकल फ्रेमवर्क बस तीन लेवल्स पर है। पहला, लोकसभा में Lakshadweep के एक एमपी होते हैं जो कि करंटली एनसीपी पार्टी से हैं। दूसरा, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट होती है Lakshadweep islands के अंदर पंचायत्स की। और तीसरा, President एक administrator को अपॉइंट करते हैं जो पूरे Lakshadweep islands की गवर्नेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है। साल 2020 तक Lakshadweep के administrator थे दिनेश्वर शर्मा, जो कि एक आईपीएस ऑफिसर थे। उनसे पहले भी ढेर सारे वेल एजुकेटेड आईएएस और आईपीएस ऑफिसर्स Lakshadweep के एडमिनिस्ट्रेटर्स बने थे। तो ये एक ऐसी पोजीशन थी जो ब्यूरोक्रेट्स को दी जाती थी आमतौर पर। लेकिन 4 दिसंबर 2020 को दिनेश्वर शर्मा का देहांत हो गया और उनके बाद किसी आईएएस और आईपीएस ऑफिसर को नहीं बल्कि एक पॉलिटिशियन को नया administrator बनाया गया Lakshadweep का। और ये पॉलिटिशियन थे Praful K Patel. दोस्तों, किसी भी आर्ट को गहराई से समझने के लिए हमें आर्टिस्ट को जानना बहुत जरूरी है। Lakshadweep में आज क्या हो रहा है उसे जानने के लिए हमें Praful Patel के बारे में थोड़ा समझना पड़ेगा। Praful Patel ने अपने पॉलिटिकल करियर की शुरुआत करी थी गुजरात में एक एमएलए बन के 2007 में। 2010 में जब अमित शाह को अरेस्ट कर लिया गया सीबीआई के द्वारा, Praful Patel को मिनिस्टर ऑफ स्टेट होम बना दिया गया नरेंद्र मोदी के द्वारा गुजरात का। इसके बाद 2014 में जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने तो Praful K Patel को दमन एंड दीव union territory का administrator अपॉइंट किया गया। यहां भी पहले ट्रेडिशन हुआ करता था कि आईएएस और आईपीएस ऑफिसर्स को एडमिनिस्ट्रेटर्स की पोस्ट पर अपॉइंट किया जाता था इस union territory में, लेकिन अब पॉलिटिशियन को कर दिया गया। और बात यहीं खत्म नहीं हुई। इसके बाद दादरा एंड नगर हवेली, जो कि एक और union territory है, उसका भी administrator अपॉइंट कर दिया गया Praful Patel को। मतलब एक नहीं बल्कि दो दो union territory के ये administrator थे। मानो पूरे देश में जैसे अच्छे ब्यूरोक्रेट्स की कमी हो रही हो कि एक ही पॉलिटिशियन को दो दो union territory का administrator अपॉइंट कर दिया गया। अप्रैल 2019 में जब इन दोनों यूनियन टेरिटरीज में इलेक्शंस होनी थी, कैरावन मैगजीन ने रिपोर्ट किया कि इलेक्शन कमीशन ने Praful Patel को नोटिस इशू किया क्यों? क्योंकि इन्होंने जो उस समय के कलेक्टर थे दादरा एंड नगर हवेली के कनन गोपीनाथन, उन्हें एक कोअर्सिव रिक्वेस्ट करी थी। इलेक्शन कमीशन ने डांटा प्रफुल्ल के पटेल को इस चीज के लिए, और कुछ ही महीने बाद जो ऑफिसर कनन गोपीनाथन थे उन्होंने अपनी जॉब से रिजाइन कर दिया। ये कोई इकलौती कंट्रोवर्सी नहीं थी जिसमें प्रफुल्ल के पटेल का नाम आया था। 2019 में दमन एंड दीव में, दमन में स्पेसिफिकली 90 घरों को डिमोलिश किया गया जो कि सी फ्रंट लैंड पर थे। कहा गया था कि ये विकास के लिए किया जा रहा है। लोकल्स ने प्रोटेस्ट किया इसके अगेंस्ट, और जो एमपी थे दमन के लालू पटेल, उन्होंने रिक्वेस्ट करी कलेक्टर को कि इन घरों को रिस्टोर कर दिया जाए ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर। कलेक्टर ने रिस्पॉन्स में कहा कि ये जिन लोगों के घर टूटे हैं वो प्रधानमंत्री की आवास योजना में लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जब प्रोटेस्ट बढ़ने लगे तो सेक्शन 144 इंपोज किया गया और दो सरकारी स्कूलों को टेम्पररी जेल्स में कन्वर्ट कर दिया गया सारे प्रोटेस्टर्स को वहां डिटेन करने के लिए। अगली कंट्रोवर्सी हुई दिसंबर 2019 में। पार्लियामेंट ने एक बिल पास किया कि इन दोनों यूनियन टेरिटरीज को, दादरा एंड नगर हवेली और दमन एंड दीव, इन दोनों को मर्ज करके एक सिंगल union territory बना दिया जाएगा। Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu, ये उस सिंगल union territory का नाम है आज के दिन। लोगों को उम्मीद थी कि इन यूनियन टेरिटरीज को अपना स्टेटहुड दे दिया जाएगा, जैसे कि गोवा को दिया गया था, या फिर कम से कम अपनी एक लेजिस्लेटिव असेंबली और अपना एक चीफ मिनिस्टर तो दे दिया जाए ताकि ज्यादा डेमोक्रेटिक हो। ऐसा ना हो कि कहीं और से एक एडमिनिस्ट्रेटर को अपॉइंट किया जाता है जो कि सारी गवर्नेंस संभालेगा और जनता के पास वोट करके उसे बदलने का कोई मौका ही नहीं हो। लेकिन नहीं, इन दोनों यूनियन टेरिटरीज को मर्ज करके इसका उल्टा ही हुआ। और क्या आप गेस कर सकते हैं इस नई union territory का कौन पहला एडमिनिस्ट्रेटर बना? Praful K Patel. आगे बढ़ते हैं। इस साल फरवरी में दादरा एंड नगर हवेली के सात बार रहे एमपी मोहन देलकर और ट्राइबल राइट्स एक्टिविस्ट भी रहे थे ये, इन्होंने मुंबई के एक होटल रूम में सुसाइड कर लिया। पंद्रह पेज का एक सुसाइड नोट गुजराती भाषा में लिखा गया और गेस कर सकते हो किसका नाम था इस सुसाइड नोट में? प्रफुल्ल के पटेल का। उनके बेटे अभिनव ने एलेज किया कि इनके फादर को हरास किया जा रहा था पटेल के द्वारा और 25 करोड़ की मांग करी जा रही थी। अगर वो 25 करोड़ नहीं देते तो उन पर धमकी दी गई थी कि उन पर फॉल्स केस रजिस्टर कर दिया जाएगा under prevention of anti social activities act. मुझे लगता है इतनी बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन काफी है अभी के लिए। अब प्रेजेंट टाइम पर आते हैं। तो प्रफुल्ल के पटेल आज के दिन ना सिर्फ दादरा एंड नागर हवेली एंड दमन एंड दीव के एडमिनिस्ट्रेटर हैं, बल्कि अब Lakshadweep के भी एडमिनिस्ट्रेटर हैं। ये क्या किया इन्होंने ऐसा Lakshadweep के एडमिनिस्ट्रेटर बनने के बाद? पहली चीज तो जितनी भी बची कुछ ही डेमोक्रेसी थी Lakshadweep में रहने वाले लोगों के पास, उसे भी चूस लिया गया। अब एक बारी जो एमपी चुनते हैं ये पांच साल में, उसे इग्नोर कर दो तो उसके अलावा ये अपने इलेक्टेड ऑफिशियल्स को बस पंचायत के लेवल पर ही चुन सकते हैं। और पंचायत के पास से पांच डिफरेंट एरियाज से पावर्स को हटा दिया गया, education, health care, agriculture, animal husbandry और फिशरीज के सेक्टर में। यहां से पंचायत की पावर्स छीन ली गई। दूसरा, नई पंचायत रेगुलेशंस प्रपोज करी गई हैं कि जिन लोगों के दो से ज्यादा बच्चे हैं वो इनएलिजिबल हो जाएंगे इलेक्शंस कंटेस्ट करने के लिए Lakshadweep के अंदर। बड़ा ही इंटरेस्टिंग लॉ है। आप सोचोगे कि पूरे देश में क्यों नहीं लगा देते ये लॉ, कि सारे देश में ही जिन पॉलिटिशियंस के दो से ज्यादा बच्चे हैं वो इलेक्शंस नहीं कंटेस्ट कर सकते? नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि इसका मतलब यह होगा कि 303 में से जो बीजेपी एमपीज इलेक्ट हुए हैं उनमें से 96 बीजेपी एमपीज ऑटोमेटिकली डिस्क्वालीफाई कर जाएंगे क्योंकि उनके दो से ज्यादा बच्चे हैं, यानी तकरीबन वन थर्ड बीजेपी एमपीज के दो से ज्यादा बच्चे हैं। तो सवाल यह उठता है कि सिर्फ Lakshadweep में ही ऐसा नॉनसेंस कानून क्यों बनाया जा रहा है? क्या कोई ओवर पॉपुलेशन की प्रॉब्लम है Lakshadweep में? यहां भी डेटा देख लेते हैं। Lakshadweep का फर्टिलिटी रेट एक्चुअली में सिर्फ 1.4 है। 1.4 one of the lowest fertility rates है पूरे देश भर में। बिहार का 3.2, उत्तर प्रदेश का 3.0, मध्य प्रदेश का 2.7, राजस्थान का 2.6। ये डेटा खुद सरकार की ministry of health and welfare के द्वारा निकाला गया है। यकीन नहीं होता, रिपोर्ट का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि Lakshadweep में women literacy one of the highest है पूरे देश में एट 96.5%। तो क्यों ऐसा रेगुलेशन लाया जा रहा है? लोकल लोग जो है वो एलेज करते हैं कि सरकार ये ऐसा कर रही है ताकि कुछ जो प्रोमिनेंट पॉलिटिशियंस हैं उन्हें रोका जा सके Lakshadweep की इलेक्शंस में लड़ने से। तीसरा, Lakshadweep के लोग अलेज करते हैं कि Praful K Patel ने ही कोविड को फैलाया है उनके आइलैंड पर। ऐसा क्यों? क्योंकि पिछले साल जब पूरे देश में कोविड की पहली वेव आई थी, Lakshadweep islands में एक भी केस नहीं था कोरोना का। क्योंकि स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर यह था कि कोई भी अगर Lakshadweep में आएगा तो पहले तो उन्हें टेस्ट कराना पड़ेगा और टेस्ट कराने के बाद उन्हें 14 दिन तक क्वारंटीन में रहना पड़ेगा। लेकिन जब Praful K Patel administrator बने तो इन्होंने रूल्स को बदल दिया। नई गाइडलाइंस में कहा गया कि बस आपको एक नेगेटिव आरटीपीसीआर टेस्ट की जरूरत है और फिर आप आ सकते हैं इन आइलैंड्स के अंदर। नतीजा क्या हुआ इसका? जनवरी 2021 में पहला कोविड केस देखने को मिला Lakshadweep में। और आज के दिन क्या सिचुएशन है? 6000 से ज्यादा टोटल केसेस हैं और 24 से ज्यादा लोगों की डेथ्स हो चुकी है। अगर ये एक सिंपल सा रूल ना चेंज किया जाता तो क्या ऐसा होता? शायद नहीं। चौथा है एक एंटी गुंडा एक्ट। अब आमतौर पे क्या होता है दोस्तों, लॉ एंड ऑर्डर कैसे मेंटेन किया जाता है? अगर किसी को कुछ गलत करते हुए पकड़ा पुलिस ने तो पुलिस उसे अरेस्ट करती है, कोर्ट के सामने उस बंदे का ट्रायल होता है और कोर्ट डिसाइड करता है कि वो इंसान गिल्टी है या नहीं है, है ना। लेकिन रिसेंटली हम ऐसे कई केसेस होते हुए देख रहे हैं कि सरकारें ऐसे लॉज बना रही है जहां पर पावर पुलिस के पास जा रही है जो जुडिशरी के पास होनी चाहिए। आज से 100 साल पहले एक रोलेट एक्ट पास किया गया था ब्रिटिश के द्वारा, जहां पर किसी को भी अरेस्ट किया जा सकता था और जेल में डाला जा सकता था बिना कोर्ट के ट्रायल के। 100 साल बाद इंडियन सरकार ने यूएपीए अमेंडमेंट बिल बनाया 2019 का। सेम चीज करी सरकार ने कि सरकार के पास पावर है, वो किसे टेररिस्ट घोषित करेंगे और उन्हें बिना ट्रायल के जेल में डाल के रखा जा सकता है। मार्च के महीने में बिहार में भी एक ऐसा ही लॉ बनाया गया, Bihar special armed police bill 2021, जो पुलिस ऑफिसर्स को स्पेशल पावर देता है कि वो सर्च एंड अरेस्ट कंडक्ट कर सकते हैं बिना किसी वारंट के। इतना ही नहीं, अगर कोई पुलिस ऑफिसर खुद कोई ऑफेंस करता है इस एक्ट के अंदर तो कोर्ट को भी एक्शन लेने से पहले सरकार के एक ऑफिसर की ऑथराइजेशन लेनी जरूरी है। मतलब सरकार की परमिशन लेनी जरूरी है, इससे पहले कोर्ट कोई एक्शन ले पाए। अब Lakshadweep पर आते हैं। Lakshadweep में एक नए लॉ का ड्राफ्ट इंट्रोड्यूस किया गया है जिसका नाम है prevention of anti social activities या एंटी गुंडा एक्ट। बेसिकली अलाउ करता है कि किसी भी इंसान को डिटेन किया जा सकता है बिना पब्लिक डिस्क्लोजर के फॉर अप टू वन ईयर। अब क्या सेंस बना इसके पीछे? कुछ लोग कहेंगे बड़ा crime rate बढ़ने लग रहा है Lakshadweep में, क्राइम की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होगी, इसलिए ये एक्ट, एक्ट्स इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं। इसी तरह की जस्टिफिकेशन देते हैं ना ये अंधे अंधे लोग जो होते हैं जो हर चीज को सपोर्ट करते हैं। अब मैं इसका भी डेटा आपको दिखाता हूं। पूरे देश में Lakshadweep का crime rate लोएस्ट है। तो भाई किसके लिए इंट्रोड्यूस किया गया है ये? अगर crime rate लोएस्ट भी ना होता ना तो, तो भी सेंस नहीं बनता ऐसे लॉज बनाने का, क्योंकि ये laws principle of natural justice के अगेंस्ट जाते हैं, डेमोक्रेसी के अगेंस्ट जाते हैं। तो किस रीजन के लिए बनाया जा रहा है नया लॉ? लोकल लोगों का कहना है कि Praful K Patel इसे इस्तेमाल करेंगे उन लोगों को जेल में डालने में जो उन्हें, जो उनके डिसीजंस को क्रिटिसाइज करते हैं या जो उनके खिलाफ प्रोटेस्ट करते हैं। तो पंचायत की पावर छीन ली गई, पुलिस राज थोपा गया, लेकिन बात यहां खत्म नहीं होती। पांचवा, एक नई Lakshadweep डेवलपमेंट अथॉरिटी क्रिएट करी गई। ऐसा कहा जाता है कि इससे बड़े-बड़े कॉर्पोरेट्स को Lakshadweep की जमीन बेच देना बहुत आसान हो जाएगा और वहां की जो नेचुरल biodiversity है और इकोसिस्टम है उस पर एक बहुत खत-, बड़ा खतरा पहुंचेगा। Praful Patel का कहना है कि वो एक स्मार्ट सिटी बनाना चाहते हैं Lakshadweep में। बताइए, Lakshadweep के अंदर एक स्मार्ट सिटी बनाएंगे जो इतने छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं जहां पर इतने अच्छी, अच्छा nature प्रिजर्व हो रखा है, और बाकी देश का क्या? मतलब Praful Patel से कोई पूछे उनके मित्र नरेंद्र मोदी जी सात साल से क्या करने लग रहे हैं मेनलैंड India में? पूरा देश पड़ा है, बनाओ स्मार्ट सिटी। कितनी बनाई वहां पर अभी तक स्मार्ट सिटी? छठा पॉइंट बड़ा इंटरेस्टिंग है। Praful K Patel गुजरात स्टेट से आते हैं और गुजरात में अल्कोहल बैंड है बिहार की तरह। तो आप सोचोगे कि उनकी जो थिंकिंग होगी उसी थिंकिंग को Lakshadweep में भी अप्लाई करेंगे, लेकिन नहीं, Lakshadweep में एक्चुअली में अल्कोहल पहले से ही बैंड थी। Praful Patel ने उसका उल्टा ही किया। अभी तक सिर्फ Lakshadweep के एक आइलैंड के एक रिजॉर्ट पर एक शराब का ठेका था। अब Praful Patel ने इन रिस्ट्रिक्शंस को हटा दिया और परमिशन दे दी कि और शराब के ठेके खुल सकें Lakshadweep के आइलैंड्स पर। सातवां, सीपीआईएम के एक एमपी एलेज करते हैं कि Praful K Patel ने बहुत से लोकल फिशरमैन के घरों को डिमोलिश करवाया। एक फिशरमैन का जो Lakshadweep में थे उनका वीडियो भी वायरल गया था ट्विटर पर, जहां पर वो बता रहे हैं अपनी कहानी।
സ്മാർട്ട് സിറ്റി ഉണ്ടാക്കുവാനെന്ന് എടുത്തുകൂട്ടി മുതലാളി ഒറ്റ രാവ് കൊണ്ട് വിലത്തിച്ചും പോയി.
ഏ? നാളെ നിങ്ങ ഓരോരുത്തരുടെ നാടും.
और फाइनली आठवां पॉइंट को इतना बड़ा पॉइंट नहीं है, लेकिन इसे मेंशन करना जरूरी है क्योंकि ये दिखाता है कि कैसे बेमतलब पे वहां रहने वाले लोगों को तंग करने की कोशिश करी जा रही है। अब एक Lakshadweep में बीफ बैन लगा दिया गया है। अगर आपको नहीं पता, Lakshadweep में रहने वाले लोगों का जो कल्चर है वो मलयाली कल्चर से, केरला में रहने वाले लोगों के कल्चर से काफी सिमिलर है। तो वहां पर लोग बीफ खाते हैं ट्रेडिशनल। तो जबरदस्ती मतलब जब पता है कि वहां रहने वाले लोगों को के कल्चर का ये पार्ट है, फिर भी उन पर एक बीफ बैन थोपा जा रहा है। काफी माइनर पॉइंट है, लेकिन ओवरऑल जो पॉइंट्स मैंने बताया उनके बारे में जरा सोचकर देखिए। हमारे देश में एक ग्रुप ऑफ आइलैंड्स हैं यहां पर, जहां पर लोग बहुत एजुकेटेड हैं, हवा बड़ी साफ है, कोई पोल्यूशन नहीं है, कोई कूड़ा कचड़ा नहीं फैला हुआ, बड़े साफ क्लीन बीचेस हैं वहां पर, कोई क्राइम भी नहीं है, ओवर पॉपुलेशन की भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोविड की भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी अनटिल रिसेंटली। जो वहां रहने वाले लोग हैं वो अपने लाइवलीहुड के लिए फिशिंग करते हैं एक सस्टेनेबल तरीके से। ऐसा भी नहीं है कि उनकी फिशिंग से वहां की फिश की जो पॉपुलेशन है वो कम हो रही हो, उनका जो फिशिंग का तरीका है वो कमर्शियल फिशिंग से काफी अलग है। इसके अलावा थोड़ा बहुत टूरिज्म होता है जिससे वो लोग गुजारा चलाते हैं। तो बहुत लाजवाब ब्यूटी है इस जगह में, हार्मनी है और शांति से लोग रहने लग रहे हैं। अब अचानक से यहां पर एक पॉलिटिशियन आते हैं जो पूरा तहस महस कर डालते हैं, लोगों के घर तोड़वा देते हैं, लोगों को जॉब से फायर करवा देते हैं, अपने साथ कोविड केसेस लेकर आते हैं जिसकी वजह से लोगों की डेथ्स होती हैं, पंचायत से पावर्स छीन लेते हैं, गुंडा एक्ट जबरदस्ती लोगों के ऊपर इंपोज करते हैं। तो क्या है ये? एक कॉमिक बड़ी फेमस हुई थी यहां पर इंस्टाग्राम पर इस सिचुएशन को लेकर, देखिए बड़ी फिट बैठती है एक कॉमिक। Praful K Patel का कहना है कि उनका एजेंडा सिर्फ और सिर्फ डेवलपमेंट है Lakshadweep की। वो मालदीव से कंपेयर करते हैं कि मालदीव्स में इतने अच्छे रिजॉर्ट्स हो सकते हैं तो ऐसा Lakshadweep में क्यों नहीं हो सकता। लेकिन मैं यहां पर सवाल उठाना चाहूंगा कि किस तरह की ये डेवलपमेंट है, किसके लिए ये डेवलपमेंट है? क्या उस तरह के फाइव स्टार रिजॉर्ट्स बनाने से Lakshadweep में रहने वाले लोकल लोगों का फायदा होगा या फिर उन कैपिटलिस्ट लोगों का फायदा होगा जो बड़े-बड़े अमीर लोग आकर जमीन खरीद लेते हैं और सारा प्रॉफिट ले जाते हैं इन रिजॉर्ट्स से? क्या इस तरह की डेवलपमेंट से नेचुरल biodiversity बची रहेगी Lakshadweep की, या फिर वो भी बाकी देश की नेचुरल biodiversity की तरह बेचकर खत्म कर दी जाएगी? क्या इस तरह की डेवलपमेंट से वहां रहने वाले लोगों को सुकून मिलेगा? क्या वो सही में चाहते भी हैं? कभी पूछ कर देखा है उनसे? जरा सोच कर देखिए इन सब चीजों के बारे में और अपनी आवाज उठाइए Lakshadweep के लिए। उम्मीद करता हूं ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा होगा दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।